हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों साठ वाट की स्ट्रीट लाइट आई है रिपेयर होने के लिए, जो कि एलईडी लाइट है। तो साठ वाट का पैनल लगा हुआ है, इसके अंदर सर्किट है नहीं, मतलब सर्किट डैमेज हो चुका था, वो है ही नहीं, मुझे ये समझ लीजिए अब है नहीं इसके अंदर। तो दोस्तों सर्किट ना मिलने पर दोस्तों आप क्या सिस्टम कर सकते हो जो कि परमानेंट चलता रहे जब तक इसकी लाइफ रहे। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसका बहुत सिंपल सिस्टम है। आपको लेने हैं दो तीन चीज़। पहले तो आपको यहाँ पे <coughs> सॉरी बैकलाइट टेस्टर से आपको ये पत्ता चेक कर लेना है। तो हमने बैकलाइट टेस्टर ऑन किया तो हमें ये देख लेना है कितने वोल्ट का है। तो ये देखिए जल रही है पैंतालीस, चवालीस, पैंतालीस के आसपास, चार छियालीस वोल्टेज पहुँच गई, सैंतालीस आ गई। ठीक है, सैंतालीस पॉइंट टू वोल्ट के आसपास आ रही है और कुछ इसमें लाइट नहीं जल रही है, ऊपर की लाइन नहीं जल रही, शायद एक आधी एलईडी ख़राब है वहाँ पे, किसी ने पहले दिखा रखी है, देख लेते हैं उसको डायरेक्ट कर लेते हैं। तो अब हम इस पर काम करेंगे। दोस्तों जब आपका ड्राइवर सर्किट ना मिले तो एक बहुत सिंपल सिस्टम है जो कि हम आपको आज बता देंगे, जो कि आप दोस्तों यकीन मानिए आपके पास सौ लाइट भी आएंगी, सौ की सौ आपके पास रिपेयर होकर जाएंगे, एक भी वापस नहीं जाएगी। बस तरीका आपको जो मैं बताऊंगा वो कर लेना है। पहले तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पत्ते पे काम कर रहा हूँ, इसमें ये पत्ता ख़राब हो रहा है, एक दो लाइट फ्यूज है इसकी, किसी ने डायरेक्ट जला दिया था। तो देखिए मैं इसको डायरेक्ट कर देता हूँ। और जो चैनल पे हम हमारे नए हैं प्लीज़ भाई सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री, कोई पैसा चार्ज नहीं है, फ्री में आपको सिखाया जाएगा, लाइफ टाइम बेफिक्र रहिए। हमारे चैनल पर बहुत वीडियो पड़ी हुई हैं, जाके आप देख सकते हैं हर चीज़ की, एसी से पीसीबी से रिलेटेड, एफएम रेडियो सब, टीवी, एलईडी टीवी, मदरबोर्ड सब ए टू जेड भाई सब मिलेगा आपको। तो ये देखिए दोस्तों हमारी ये लाइट यही चल रही है, चलो इसी पे काम करते हैं। तो ये साठ वाट की लाइट है, पचास वाट पे काम करेगी ये। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, आपको छः एम एफ डी का कैपेसिटर लेना है या पाँच एम एफ डी भी ले सकते हैं। तो हमने छः में छः एम एफ डी का कैपेसिटर लिया है। हमने छः का ही क्यों लिया, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जो आपका एक एम एफ डी का कैपेसिटर होता है नौ वाट की लाइट तक पे काम कर जाता है। तो हमने छः एम एफ डी का ले लिया, यहाँ पे साठ वाट का है, तो वही है सीधी सी बात दोस्तों, वही बैठ जाता है अप्रोक्स में। तो कहने मतलब ये है, हमारी जो ये लाइट लगी हुई है ना, सैंतालीस अड़तालीस वोल्टेज तो टेस्टिंग में दिखा रहे हैं, लेकिन तो पंद्रह बीस वोल्टेज ऊपर भी चाहिए, अप्रोक्स साठ पैंसठ वोल्टेज आनी चाहिए इस पर पत्ते पे, जब भी हमारा काम करेगा। तो हमने क्या लेना है, एक कैपेसिटर ले लिया छः का, उसका एक तार मेन लाइन में लगा दिया। ये ब्लैक और रेड जो आ रहे हैं ना, ये मेन लाइन के तार हैं, ये मेन लाइन के तार हैं। तो हमने क्या किया, एक यहाँ पे एक तार कैपेसिटर का लगा दिया। कैपेसिटर के पैरेलल में आप दोस्तों एक रेजिस्टेंस भी लगा सकते हो 560 के की या 200 के से ऊपर ऊपर की, और वन मेगा ओम से नीचे नीचे, मतलब 800 किलो ओम से नीचे लगा दो, मतलब 220 किलो ओम से ऊपर ऊपर लगानी है। तो पैरेलल में लगा सकते हैं अगर आपके पास हो। इससे बेनिफिट क्या रहेगा, एक, एक रिवर्स में करंट नहीं आएगा, कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाएगा।
बस इसका ये है। फ़िलहाल मेरे पास अभी यहाँ पे ऊपर रखी हुई है, मैं नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ पैरेलल में लगा देनी है। फिर चाहिए आपको एक रेक्टिफायर, यहाँ पे तीन एम्पेयर, चार एम्पेयर या पाँच एम्पेयर का या डायोड का भी बना सकते हैं। तो बीच में देख सकते हो माइनस माइनस पॉइंट है और साइड में प्लस माइनस पॉइंट है, यानी कि एसी के बीच में है। तो एसी जो लाइन देनी है आपको अब यहाँ पे देनी है। ये जो रेक्टिफायर है इसमें एसी के दो पॉइंट है बीच वाले, यानी कि बिजली के। तो बिजली का एक तार में तो हमने कैपेसिटर लगा दिया और एक तार में दोस्तों हमने क्या करना है, ये जो रेक्टिफायर है उस पर कनेक्ट कर देना है। अब रेक्टिफायर के दोनों जो इलेक्ट्रिक पॉइंट है, यानी कि एसी लाइन के जो पॉइंट है, एक तो बिजली का तार डायरेक्ट लगा देना उस पर, ठीक है, एक जो कैपेसिटर का दूसरा सिरा है आपको ये लगा देना है। मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली दिखा रहा हूँ, देख लीजिए बहुत अच्छे से। सिंपल है, एक कैपेसिटर का तार डायरेक्ट हमने मेन लाइन की जो तार आ रहा है उसमें लगा दिया और एक कैपेसिटर का तार रेक्टिफायर के एसी वाले पॉइंट पे लगा दिया, यानी कि यहाँ पे जहाँ पे हम एसी पॉइंट देते हैं, तो ये हमने यहाँ पे लगा दिया। और दूसरा जो रेक्टिफायर का एसी पॉइंट है, एसी के दो पॉइंट होते हैं, एक माइनस होता है एक प्लस होता है, और दो पॉइंट एसी के होते हैं इसमें। तो एसी के पॉइंटों पे एक हमारा कैपेसिटर से आ गया, एक हमारा बिजली से आ गया, देख सकते हैं। बहुत सिंपल कनेक्शन हो गए। इसके बाद में हमारे रेक्टिफायर से क्या होता है, प्लस माइनस निकल जाती है। तो अब करना क्या है, आपको एक कैपेसिटर ले लेना है 160 वोल्ट या 200 वोल्ट या आपको 100 वोल्ट, 100 वोल्ट मिनिमम रखना है। तो 100 वोल्ट का आपको एक, एक ऐसा कैपेसिटर ले लेना है, पोलरिटी नॉन पोलरिटी वाला नहीं लेना आपको, पोलरिटी वाला लेना है, इसमें प्लस माइनस हो। तो हमने यहाँ पे क्या किया, माइनस के पॉइंट पे माइनस कनेक्ट कर दिया, ये जो हमारा रेक्टिफायर था, हो गया। अब इसका प्लस पॉइंट वहाँ तक नहीं जा रहा है क्योंकि मेरे पास पुराना कैपेसिटर, तो मैं यहाँ पे एक छोटा सा तार कट कर लूँगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो प्लस वाला पॉइंट है प्लस पे कनेक्ट कर देंगे रेक्टिफायर के कैपेसिटर से, जो ये हमने पोलरिटी वाला कैपेसिटर लिया जिसमें यानी कि प्लस और माइनस है, और जो नॉन पोलरिटी है यहाँ पे देख सकते हो वो हमने किसी भी तार को किसी में भी लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो हमने प्लस माइनस वाला कैपेसिटर लिया, इसका प्लस से प्लस कनेक्ट कर देते हैं रेक्टिफायर पे। बस हमारा ये सर्किट बन के बिल्कुल रेडी है, देख सकते हैं आप। इस पर प्लस पे ज्वाइंट कर लेता हूँ मैं अच्छे से और यहाँ पे सोल्डरिंग मार देता हूँ, ये देख सकते हैं अच्छे से। तो हमने यहाँ पे प्लस का प्लस पे, माइनस का माइनस पे, ठीक है जी। अब देख सकते हैं आप यहाँ पे हमने सोल्डरिंग कर दी अच्छे से। हमारा सर्किट यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। बस आपको करना क्या है, इसे डायरेक्ट नहीं चलाना वरना ये कैपेसिटर फट जाएगा, ये सावधान रखना है आपको। एलईडी को इसमें कनेक्ट करके ही चलाना है। अगर आप कम वोल्टेज का इसमें लाइट लगा, मतलब कम वोल्टेज का कैपेसिटर लगा रहे हैं, हमने 200 वोल्ट का लिया इसलिए लिया, किसी वजह से एलईडी कभी भविष्य में ख़राब हो जाए तो कैपेसिटर फटे ना ये, ठीक है। लेकिन इससे ऊपर नहीं लगाना आपको, इससे ऊपर लगाओगे तो फ्लिकरिंग करेगी आपकी light. 200 volt maximum, 100 volt minimum, इसके बीच में आप कितना ही लगा दो कोई दिक्कत नहीं है। तो बस ये सर्किट रेडी है। अब यहाँ का प्लस का प्लस पे, माइनस का माइनस पे, हमारे जो ये लाइट है, स्ट्रीट लाइट की जो पैनल है, इसका प्लस का प्लस से ले लेना है और माइनस का माइनस से कैपेसिटर के। बस आपकी लाइट यहाँ पे बिल्कुल चल के रेडी है।
फिर भी आपको कोई कन्फ्यूज़न लगे कि हमारी रोशनी में दिक्कत आ रही है या रोशनी में कोई प्रॉब्लम हो रही है, रोशनी हमें थोड़ी सी कम लग रही है पहले से, तो कैपेसिटर की वैल्यू बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे छः की जगह आठ का कर सकते हो। अगर फिर भी आपको कोई डाउट लगे उन्नीस बीस तो भाई दस का कर लो, बस थोड़ा ये है लाइफ कम रहेगी फिर। अगर आप यही वैल्यू रखोगे दस वाट बराबर वन म्यू एफ, ये याद रख लो बस। तो अब देख सकते हैं प्लस का प्लस पे कनेक्ट कर दिया, माइनस का माइनस पे, और अब अभी चेक करा के दिखाएंगे। और जो ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है सोनी के कैमरे के लेंस से हो रही है। और दोस्तों ये मत सोचना कि भाई ब्राइटनेस तेज़ नहीं है, मैं आपको वोल्टेज दिखा दूंगा। साठ पैंसठ तक ये कनेक्ट है। ये देखिए ब्राइटनेस काफ़ी हैवी है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी रोशनी हो गई, यहाँ पे देख सकते हो बहुत ज़्यादा रोशनी हो रही है इससे। अब बहुत से सोचेंगे ये फ्लिकरिंग क्यों नहीं हो रही, भाई ये कैमरा ओरिजिनल है, ठीक है। ये देख सकते हो कितनी अच्छे से ब्राइट कर रही है। अब ब्राइटनेस कंप्लीट है वो कैसे आपको कंफर्म हो, तो मैं आपको यहाँ पर भी वोल्टेज दिखाऊंगा। <coughs> सॉरी, मल्टीमीटर लिया, डीसी वोल्ट पे लगाया, तो साठ से लेके पचास से लेके साठ के बीच में वोल्टेज आनी आनी चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों साठ साठ पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रही है यहाँ पे, ये देखिए साठ पॉइंट तेरह वोल्ट आ रही है, बिल्कुल करेक्ट वोल्ट है। और रोशनी एकदम ऐसी ज़बरदस्त आ रही है, मतलब मुझे लग रहा है कि गर्म फील हो रहा है। तो हमारा ये सर्किट बन के बिल्कुल रेडी है और बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तो ये पहले भी इस पर एलईडी पे काम कर रखा है, एलईडी में जान नहीं है पर लेकिन फिर भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। आज के इतने, जय हिंद।